हेलो दोस्तों मैं हूँ अभिशेक और आज हम बात करेंगे एक नए फोन के बारे में जिसका नाम है Moto G4 जो कि इंडिया में कल से अवेलिबल हुगा इस फोन का नाम Moto G4 है और ये Moto G4 Plus का छोटा वेरिंट है यानि कि एक यहां पर किये गए हैं बाकी सारी चीज़े सेंटू सेम है Moto G4 में आपको सेम डिस्प्ले मिलता है सेम हार्वेर मिलता है सेम स्टोरिश मिलती है सेम रैम मिलती है लेकिन Moto G4 का सिर्फ और सिर्फ 16GB स्टोरिश मॉडल इंडिया में लांच होगा जो कि होगा 12,500 रुपे की प्रा करेंगे Moto G4 Plus से और बाकी और फोन से जो कि similar price point पे आते हैं और यह भी बताएंगे आपको कि किस तरह की compromise Moto G4 में किये गए हैं अगर आप इसे compare करते हैं Moto G4 Plus से सबसे पहले हाडवे के बारे मात करते हैं हाडवेर इस फोन में मिलेगा आपको Snapdragon 617 1.5 GHz Octocore CPU जो कि सेम है जितन वो यह है कि इस phone में आपको fingerprint sensor नहीं मिलता है और camera के मामले में भी यहाँ पे compromise है इस phone के अदर आपको camera मिलेगा वो मिलेगा 13 MP का जबकि आपको Moto G4 Plus में 16 MP का camera तो comparison के मामले में इसके megapixel कम है और camera sensor भी अलग है इस phone में आपको face detection autofocus और laser autofocus भी नहीं मिलता है जो कि आपको Moto G4 Plus में मिलता है तो camera में यहाँ पर compromise किया गया है और दूसरा compromise इस phone में है वो है कि इस phone के अंदर आपको fingerprint sensor नहीं मिलता है जबकि Moto G4 Plus में आपको fingerprint sensor मिलता है तो इस तरह से यह phone comparison में आता है अगर हम बात करें बाकियों चीजों के बारे में तो 5.5 inch का full HD display आपको Moto G4 में मिले है और charger package के अंदर आता है याने कि turbo charger आपको package के अंदर मिलेगा Moto G4 हमारे पास आ चुका है यह है इसका box इस phone की unboxing हम करेंगे इस video के अंदर लेकिन इसका full review और बाकी impression जो है हम बात मताएंगे तो मैं आपको box content सबसे पहले दिखा जेता हूं ताकि आपको पता सिल जाए कि कि इस तरह का phone है तो display के मामले में आपको same size का display मिलता है इसमें 5.5 inch का same display full HD display मिलता है जबके camera यहाँ पे 30MP मिलता है जो की autofocus camera है high definition के video record कर सकते हैं लेकिन इसमें आपको face detection autofocus और laser autofocus यहाँ पे नहीं मिलता है साथी साथ fingerprint sensor यहाँ पे नहीं दिया गया है तो वो भी compromise है हाल 12GB की storage और 2GB की RAM मिलेगी और साथ ही साथ Moto G4 सिर्फ और सिर्फ 16GB version में आएगा 32GB की storage model में यह phone आपको नहीं मिलेगा यानि कि सिर्फ एक ही model इस phone का आपको मिलने वाला है बात करते हैं इसके package contents के बारे में कि क्या क्या चीज़े इसके package में आ रही है तो यह सारी चीज़े इ आपका turbo charger तो turbo charger आपको package में मिलता है जो कि यह है इसके बाद हम देखें तो इसके अंदर आपको mic USB cable मिलती है जो कि data syncing और charging के लिए आप यूज करते हैं हाला कि यह turbo charger इस phone के साथ चलेगा लेकिन बाकी और phone के साथ शायद ना चले इसके साथ आपको बहुत ही basic quality के headphone मिलते ह है और यही सारी चीज़े इस package के अंदर मिलती है अगर हम सार वेल्यू की बात करने तो सार वेल्यू यहां पर mention है वो है 1.086 watt per kg और head के लिए और body के लिए है 1.48 watt per kg और आपनी सार वेल्यू को यहां पर देख सकते हैं अगर आप इसको ठीक से देखें तो यहां पर सार वे बात करें तो इस phone में आपको same connectivity मिलती है जो कि Moto G4 Plus में मिलती है तो बैकरी यहां पर 3000 mH किये लेकिन बैकरी को आप रिमूफ नहीं कर सकते हैं और दूसरी चीज़ यहां पर SIM card slot जो है दो दिये गए है हाला कि 4G पहले SIM card slot में support होगा जबकि दूसरे SIM card slot में 4G का support नहीं है त देखा जाए तो Moto G4 एक अच्छा phone दिख रहा है display के मामले में overall value के मामले में इस phone को अगर हम देखें तो display आपको same मिलेगा जो की Moto G4 Plus में मिलता है और 1000 रुपे आपको कम देने हैं लेकिन 1000 रुपे में जो compromises आपको देने पढ़ेंगे वो है 30MP का camera जो की उतना अच्छा camera नहीं है और साथ ही साथ इस phone के अंदर आपको fingerprint sensor नहीं मिलता है अगर हम इस phone को compare करें बाकी और phone के साथ जो की market में है तकरीबन इसी price point पे तो एक phone इसी market में आने वाला है इसके साथ जिसका नाम होने वाला है Honor 5C जो की 16 nm processor के साथ आएगा जिसमें 16 GB storage और 2 GB RAM सेम तरह की configuration म मिलेगी लेकिन यहां पर आपको बड़ा display मिलता है जो की full HD display है हाला की Honor 5C में भी आपको full HD display मिलने वाला है जबकि वो display 5.2 inch है अब बात करेंगे उस comparison के बारे में बात में detailed comparison बात में करेंगे एक और device जो इसके साथ compete करने वाला है वो है Lenovo की तरफ से अगें जिसका नाम है तो कुछ इस तरह से इसका comparison होता है Moto G4 Plus के साथ, ZUG Z1 के साथ या फिर Honor 5C के साथ जो की हम detail में बात में करेंगे यह कुछ initial points है जो मैं आपको बता दे रहा हूं अब यह video कोई review video नहीं है यह initial video है जिसके अंदर हमने आपको इस Moto G4 के box contents दिखा दिये है इसकी price आपको बता प्राइस पर यह फोन आने वाला है लेकिन यह price confirm नहीं है और यह सारे points जो है यह सिर्फ एक तरह से इसके pros and cons हो जाते हैं अगर आप comparison करें लेकिन आप इस video को review video मत मानिये और हमारे unboxing और review का वेट कीजिए उसके अंदर आपको और बहतर इस phone के बारे में पता चलेगा बहु जाइन वाने माने